अब आप अप्रेंड्स गुड़ मुड़ इवनिंग मेरा नाम है अमिद पंडे और जैसा कि मैं क्लास लेकर आया था लेकिन बहुत प्रॉब्लम हो रही थी तो इसलिए अब यह रिकॉर्ड मैं कर रहा हूं मैं मैंने कहा था कि क्लास होगी तो क्लास होगी गाइस मैं आपको रिकॉर्ड अप्लोड करके देता हूं ठीक है चलिए तो मैं यहीं शुरू कर रहा था कि जो भी पार्टनर्शिप गाइस हम लोग पढ़ रहे हैं आज जो मैं पढ़ाने वाला हूं मैंने यह कुछ बाते बूली थी कि जो पार्टनर्शिप मैं अभी आपके साथ डिसक्स क होते हैं तैयार है ना ध्यान से पढ़ना कॉंसिप्ट की बात करेंगे सबसे पहले जैसे मालू कि मैं अगर आपसे भूलू तो पार्टनर्शिप पता क्या हो दा पार्टनर्शिप एक ऐसा चैप्टर है जिसमें गूल कपा है और गूल कपा है क्योंकि पार्टनर्शिप र हम बढ़uden उनने को स्टार्ट किया मैंने और उस ने हमने एक बुजनस को स्टार्ट किया अब मेγक 2 बहुत इंपॉडंड होती है एक डू इन्वेस्टमेंट गस इन्वेस्टमेंट और दूसरा आपका टाइम यहदं दोडोड दियान ना पंट पाटनर्श जैसे मैं بूल हु मैंने 12 मफित पैसा लगा या कि और इसने टयों मांसले पाइसा लगा है तो हमारा प्रोफिट का रेश्यों होगा वह होगा एक बात का बहुत ध्यान रखना यह ratio होगा ना कि profit होगा ठेक है चलिए ओके आते हैं question पर सबसे पहले concept or thought के बारे में बात करता हूं है कि जैसे यह question जो मैं आपको करवाता तो कैसे करते आप कि a b c a and c started the business with the investment in the ratio of 342 छे मैंने बाद a added half of the initial investment of c and b adds double the initial investment of c at the end of the year the profit earned by c is 1240 then what is the profit of the business एक तरीका होता है इसको आप लोग कैसे करते हैं आप लोग इसको करते कि वही six months के लिए जैसे पहला जो आप करते तो आप ऐसे करते कि three use करता six months के लिए उसके बाद उसने छे मैंने बाद a half of the initial तो दो का half एक यानि दो का half एक और तीन में एक या तो चार छे महिने के लिए आप इस तरह से करते हैं और answer आजाता जैसे आप करते हों बट मैं आपको एक न्यू न्यू जो है तरीका बताता हूं न्यू चीज बताता हूं जो आपके लिए काफी कि जैसे ना एक पैसा तो सिक्स मंस के लिए लग रहे हैं है ना तो यह वाला पैसा तो पूरे टाइम के लिए लगा ना तो मैं ऐसे बोल सकता हूं कि ट्वेल्व मंस के लिए लगा पैसा पहला और बाकी six months के लिए लगा पहला 12 months के लिए आप लाकी six months के लिए लग यह पूरा तो 12 months के लिए लगा तो जो आपका आता है आप उससे few months के लिए लगा तो तीन यूज हुआ मैं कहता हूं अब देखू ये 6 months 12 months तो मैं direct ratio ले रहा हूं 2 और 1 तीन यूज हुआ पूरे 2 months के लिए 2 टाइम के लिए उसके बाद एने half of the initial investment of C half of the initial investment सी मतलब दो का हाफ एक तो एक के लिए यूज हुआ बहुत अच्छे बात है बी के पास कितना था फॉर तो फॉर टूसा एट हुआ और अपने पास सी है तो सी कितना है सी ने तो कुछ किया है नी तो दो इंटू दो चार क्योंकि यह दो यह दो फूरे 12 months के लिए मतलब मैंने 12 months को 2 और 6 months को 1 ले लिया तो यह पर पास कितना है 6 यहां 12 यहां गया चार ठीक है ना तीन दूनी छे और यह एड़ेड हाफ अब दैने एन बेर्ट डवल दे इनिशिल इन्वेस्टमेंट आप सी चार दूनी आठ डवल में चार ठीक है बारा चार सोला छे पाइस है ओके यह नहीं यह 6 नहीं यह 7 है रुक है त्री टूजा 6 प्लेस वन सेवन लाइब ना होने का यह फायदा नुक्सान है कि ध्यान मतलब भी नहीं प्रेक हो जाता है अच्छा 7 124 अब दे रखाए कि 4 की वैल्यू 1 2 4 0 तो 1 की वैल्यू 31 310 हो जागी चार तींबारा ठीक है चार क मतलब वही वही गुल अपल लग जाएगा चार का मतलब 1 2 4 0 तो आप बताव 1 का मतलब 310 और फिर आपको निकालना है टोटल इस तो 23 का मतलब 310 इंटो 23 23 23 यहां तो 0 आगे 2369 प्रेस 271 7130 यह आपका option है पहला option पर मैंने जो concept है वो दियां लखना चले आगे बढ़ते हैं अब इन सब का तो जरूद है नहीं अपने को ठीक है ना चलो आजाते कि जो अब यही सवाल अब अब आपने एक concept मैंने मुला कि अब यार ऐसे जब question आप देखो पर आपको kick मिलेगे कि कैसे मिलेगी वो भी देख लेते हरी सूरी एंड वीरू आइसा दा बिजनेस तो रिश्टा बनाता है कौन सूरी से होना चाहिए यहां बां से मुल्टिप्लाई करो 510 हो जाएगा यहां 2 से मुल्टिप्लाई करो 12 तो बोलते हैं आपते शूरी एरियुक्त लेलो फिर वीरू का नाम लेलो फिर अपना हरी का नाम लेलो ठीक है तो सूरी अपना कितना है जूरी है 10 और भीरू वही वाले लाइन छे महीने बाद मतलब टोटल टाइम 12 मन्त मान लिया मैंने मान के लिए हैं लिखा होगा एद देन तो यह है तो बारा मन्त के लिए कुछ पैसा युज भा कुछ पैसा च्छे महीन के लिए अब देखो सिंपल सी बात है बोलता है सिक्समान सूरी एड़ 40 परसें तो सूरी तो टू टाइम के लिए तो ट्वेंटी तो हो गया तो मतलब 40 परसें तो मतलब चार और फोर इंटो वन तो फोर हुआ कितना असान हो गया देखो वीर एट 20 परसेंट परसेंटव इनीशन डिस्मीन परसेंट एड़ गया तो फाइब तो टू के लिए लगा तो टेन रुआ प्लस्टी परसेंट एड़ किया तो वन अटिक्या वन टायम के लिए यू अन्रस्टांड अट चलिए उसके बात बात आती हरी की हरी ने है यहां पर यहां यहां पर यहां कितना है 14 11 और 24 प्लस 4 28 ठीक है चलिए टोटल बिजनेस से यह प्रॉफिट हुआ अब यहां अब यहां आपका अंसर होगा ऑप्शन डी ठीक है चलिए सोचो कि आपने अपने थोट प्रोसेस से न लगाया और आपका आंसर क्या आया ठीक है तो बस यार मेरे साब से आज के लिए बस यह दो सवाल ही करवा देता हूं और भी कोश्चन से बट मैं किसी दिन लाइव में लेंगा पार्टनर्शिप की कल पर्सेंटेज होगा बस यह आप दो ट्राइब कर देना ठीक है पार्टनर्शिप के साथ थोड़ी प्रॉब